खबरों में आगे बढ़ते हैं। भोपाल समेत पूरे प्रदेश में बारिश के बाद ठिठुरन का दौर है। भोपाल में बारिश के चलते कोहरा छाया रहा। वहीं आज से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस सिस्टम के एक्टिव होने से कई जिलों में गरज चमक का असर देखने को मिला है। तो भोपाल, इंदौर, जबलपुर समेत प्रदेश के कई जिलों में नए सिस्टम का असर देखने को मिलेगा।
प्रदेश भर में हो रही बारिश के बाद हम राजधानी के हाल देखें तो राजधानी में आज पूरा दिन आज सुबह से ही देखा जा रहा है कि कोहरे की बिल्कुल कोहरा यहाँ छाया हुआ है और कोहरे की एक चादर सी बनी हुई है। पूरा प्रदेश के आज कोहरे में छाया हुआ है। राजधानी की बात करें तो राजधानी में जो मुख्य सड़कें हैं या प्रदेश के राजधानी के हर क्षेत्र में हमें देखने को मिल रहा है कि कोहरे के कारण लोग बाग अपनी गाड़ियों की लाइटें जला जला कर चल रहे हैं। परेशानियों का सामना जरूर करना पड़ रहा है क्योंकि ठंड का असर जो देखने को मिल रहा है रात में अगर आप देखेंगे जिस प्रकार से कल रात में भी बारिश हुई, परसों भी बारिश हुई, उसके बाद जो कोहरा बना है उस कारण से लोगों को लाइट जलाकर यह चलना पड़ रहा है। ठंड का असर ये है कि लोगों ने अपने अपने स्वेटर निकाल लिए हैं और स्वेटर के साथ साथ मोफलर, टोपियों के भी सहारे अपनी ठंड को भगाने का साथ ले रहे हैं। ठंड का असर जो है, आप जनता से भी बात करते हैं कि भैया ठंड का असर दिख रही है क्या?
ठंड का असर काफ़ी लग रहा है, कोहरा बरस रहा है पानी के साथ।
अच्छा, चलाने गाड़ी अभी आप सुबह से आप भी पैक हैं तो कैसे, मतलब क्या असर दिख रहा है और किस प्रकार से अपने आप को बचाया चल रहा है?
अभी अपने को अपने गर्म कपड़े पहने और अपने आप को बचाएं।
चाय की चुस्कियां ले रहे हैं।
चाय की चुस्की ले रहे हैं क्योंकि उसके उसमें जो डाला हुआ है उसे काली मिर्च और अदरक जो डलती है उसके लिए गले के लिए और सर्दी के लिए लाभदायक है।
बिल्कुल भाई साहब, चाय की चुस्की के ठेले पर ठंड का असर कितना मजा देता है?
बोलिए। बहुत मजा देता है और मैं इस दुकान पे 16 साल से चाय पीने आता हूँ।
ठंड में कितनी चाय असर देती है?
चाय का तो असर बहुत अच्छा रहता है।
बिल्कुल, अगर देखा जाए तो हम चाय वालों से भी बात कर लेते हैं। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
मेरा दिनेश गोलू कहते हैं।
दिनेश, ये बताओ ना, ये चाय का जो ठंड बढ़ गई है प्रदेश में या राजधानी में, काफी कोहरा देखने को मिल रहा है, क्या लगता है चाय का अभी ग्राहकी बढ़ गई?
हाँ, थोड़ी सी गिराकी बढ़ चुकी है जो ठंड के हिसाब से।
ठंड के हिसाब से। तो इस चाय में क्या विशेष देते हैं ठंड में?
हाँ, ठंड में सर अदरक वगैरह डालते हैं जो गर्मी करता है आदमी को अंदर से शरीर में।
मतलब कहीं ना कहीं आप भी आम जनता की सेवा में लगते हैं।
जी सर।
बिल्कुल, अगर देखा जाए तो कहाँ हम कहते हैं कि आदमी अपने आप को तो बचाता ही बचाता है, लेकिन चाय की चुस्कियों के साथ उसमें अपना एक अलग मजा दिखता है। हम अगर जिस बार देखें रोशनपुरा चौराहे पे ही देख रहे हैं तो यहाँ पर लगभग सैकड़ों की संख्या में लोग बाग यहाँ खड़े हैं, चाय की चुस्कियों से अपनी ठंड भगा रहे हैं। कैमरा पर्सन सुरेश कटियार के साथ संजय डोंगरदिवे, भोपाल।
तो ये आपको मौसम से जुड़ा अपडेट बता रहे हैं, जहां प्रदेश भर में ठंड देखने को मिल रही है। भोपाल में भी कोहरे की चादर छाई हुई है। अगर विजिबिलिटी की बात करें तो विजिबिलिटी भी कम दिख रही है। अगर सुबह बात करें तो लोगों को निकलने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कोहरे की चादर के चलते लोग लाइटों का सहारा लेते नजर आ रहे हैं। तो आपको बता दें, भोपाल, इंदौर, जबलपुर समेत बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने यहाँ पर अलर्ट जारी किया है। तो आपको बता दें कि प्रदेश भर में बारिश ने ठंड बढ़ा दी है। अभी मौसम विभाग ने यह भी अनुमान लगाया है कि दिसंबर के पहले सप्ताह तक बारिश होने के आसार हैं। हालांकि कई अगर हम जिलों की बात करें तो कई जिलों में बारिश देखने को मिली है। तो कोहरे की वजह से यहाँ पर ठंड बढ़ गई है और लोगों को अब देखा जाए तो अलाव का सहारा भी लेना पड़ रहा है और गर्म कपड़ों का सहारा लेना भी लोगों ने शुरू कर दिया है। अगर सुबह की बात करें, सुबह अगर व्यक्ति घर से निकलता है तो जिस तरीके से अगर हम देखें तो रास्तों पर कोहरे की चादर कहीं ना कहीं छाई हुई है। पूरे राजधानी भोपाल में बात करें तो राजधानी भोपाल में भी कोहरे की चादर देखने को मिल रही है, जिसके चलते लोगों को निकलने में सुबह दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लाइट का सहारा यहाँ पर लोग ले रहे हैं और अगर हम गाड़ी की रफ्तार की बात करें तो गाड़ी भी यहाँ धीमी गति से लोग चलाते नजर आ रहे हैं। गर्म कपड़े अब लोगों के निकल चुके हैं। जिस तरीके से उम्मीद यहाँ नवंबर में सर्दी पड़ने की थी, हालांकि उतनी सर्दी देखने को नहीं मिली है अब तक। अब दिसंबर, कल से दिसंबर लग जाएगा तो पहले सप्ताह तक बारिश की संभावना जताई। हालांकि किसानों को कहीं कहीं अगर देखें तो किसानों के लिए खुशी की खबर है कि जिस तरीके से बारिश होगी तो गेहूं की जो फसल है कहीं ना कहीं अच्छा उसके लिए माना जा रहा है। लेकिन वहीं अगर कुछ फसलों की बात करें तो नुकसानदायक भी है। जिस तरीके से मटर की फसल, प्याज की फसल कहीं ना कहीं गलन होने से किसानों की परेशानियां जरूर थोड़ी बढ़ गई हैं।
तो ये मौसम से जुड़ा अपडेट आपको बता रहे हैं। और खुशी जिस तरीके से किसानों के चेहरे पर देखी जा रही है, तो कई किसान ऐसे भी हैं जिनके चेहरे पर मायूसी छाई हुई है। तो आपको बता दें कि मटर की फसल सूखने पे है और ऐसे में पानी गिरने के चलते मटर में गलन यहाँ पर पैदा हो रही है, प्याज में भी गलन पैदा हो रही है। जिस तरीके से अच्छे भाव की उम्मीद यहाँ पर किसानों को थी कि प्याज के अच्छे भाव उन्हें मिलेंगे तो सही दाम उन्हें मिल पाएगा, लेकिन बारिश के चलते कहीं ना कहीं उनकी जिस तरीके से प्याज की फसल भी बर्बाद हुई है तो उन्हें भी अब कहीं ना कहीं नुकसान का सामना करना पड़ेगा। तो आर्थिक परेशानी यहाँ पर किसानों को झेलनी पड़ेगी। तो पूरे राजधानी भोपाल में भी कोहरे की चादर देखने को मिल रही है। ऐसे कई जिले हैं जहां पर बारिश देखने को मिली है, जिसके चलते ठंड बढ़ गई है और ठिठुरन का एहसास अब लोगों को होने लगा है। तो कई जिलों में गरज चमक के साथ बारिश की संभावना आगे भी मौसम विभाग ने जताई है। तो इंदौर, जबलपुर, भोपाल सभी जगह अगर देखें तो वेस्टर्न सिस्टम एक्टिव हो चुका है, जिसके चलते इसका असर देखने को मिल रहा है। तो प्रदेश में बारिश ने ठिठुरन बढ़ा दी है, लोगों को सर्दी का एहसास होने लगा है। अगर हम और इस पर विस्तार से जानकारी के साथ संजय डोंगर दिवे हमारे साथ हमारे सहयोगी लाइव जुड़ चुके हैं, तो संजय से ही जान लेते हैं। संजय, जिस तरीके से मौसम विभाग ने बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया था, हालांकि हम देखें तो प्रदेश भर में बारिश का दौर जारी है और ऐसे में ठिठुरन अब बढ़ गई है, किस तरह की तस्वीरें आप देख पा रहे हैं? अगर हम बात करें चाय की दुकानों की, तो वहां पर भी आपने देखा होगा कि काफी लोग खड़े होकर चर्चाएं करते नजर आएंगे, चाय की चुस्कियां लेते नजर आएंगे।
बिल्कुल प्रियंका, अगर मैं आज सुबह की बात करूं तो सुबह से तो कोहरा छाया हुआ था, लेकिन अभी हाल फिलहाल की बात करूं तो आप देख सकते हैं कि भोपाल में एक बार फिर बारिश का दौर चालू हो गया है। आज सुबह से जब बादल तो छाए हुए थे, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि भोपाल में धुंध के साथ आपको यहाँ पर वर्षा भी होती दिख रही है। काफी तेज वर्षा हुई, हम ये कह सकते हैं कि ये वर्षा जो है और आने वाले समय में और ये ठंड को बढ़ाएगी। जिस प्रकार से मौसम विभाग ने कहा था कि वर्षा होगी और वर्षा उनकी लगातार बारिश के 3 दिन हो गए हैं लगातार वर्षा होते हुए। कल शाम को भी इसमें अच्छी तेज वर्षा हुई, रात में भी हुई और आज सुबह से ही हम देख रहे हैं कि बारिश का दौर शुरू हो गया है। भोपाल की पूरी राजधानी को इसको तरबतर कर दिया है इस पानी ने। कहीं ना कहीं अगर बात की जाए वर्षा, जिस प्रकार से पानी गिरने के साथ कोहरे पे भी आज आम जनता को, जब हम निकल रहे थे सुबह भी हमने देखा कोहरे के कारण आम जनता को कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ा कि आज अगर उसकी एलिजिबिलिटी देखी जाए तो 1.2 किलोमीटर की बताई गई थी कि आप 2 किलोमीटर 1-1.5 किलोमीटर भी नहीं देख सकते, इसलिए आपको लाइट चलाकर चलना अब बिल्कुल बताया गया था कि सावधानी पूर्वक चलाने के लिए लाइट जलाकर चलाएंगे तो सामने वाले को पता चलेगा। तो अब तो हम ये कोहरे की बात की जाए, अगर ठंड की बात की जाए तो ठंड में हम सुबह से देख रहे हैं कि लोग बाग जो भी निकल रहे हैं बिल्कुल अपने आप को ढक के निकल रहे हैं। जिस प्रकार से चाहे टोपी की बात कर ली जाए या स्वेटर की बात कर ली जाए, कई बार हमने देखा है कि इस सीजन में अभी तो ठंड कम पड़ती है, लेकिन वर्षा भी नहीं होती है। और इस 10 साल बाद इस प्रकार की वर्षा जो हम देख रहे हैं, नवंबर के अंतिम अंतिम में वर्षा देखने को मिल रही है, जिससे ये एक कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं ये परेशानियों का सबब भी है। पानी गिरना कहीं हम
चलिए, शुक्रिया आपका संजय तमाम जानकारियों के लिए।
चाहे।
और इसी के साथ बुलेटिन में अभी के लिए बस इतना ही। अधिक जानकारी के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए swarajexpress. नमस्कार।